Hello good morning दोस्तों। तो आज हैदराबाद में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, तो मैंने सोचा क्यों ना आज हम लोग व्लॉग का स्टार्ट करें गर्मा गर्म चाय से। तो सभी को बहुत पसंद होता है बारिश में चाय, तो चलिए हम लोग वीडियो में चलते हैं।
हेलो दोस्तों, तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं चाय पीते पीते, क्योंकि आज हैदराबाद में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। तो मैं आपको दिखाती हूँ कितना बारिश हो रहा है। रात भर से बारिश हो रहा है और बारिश बंद ही नहीं हुआ है। अभी तो बहुत कम हो गया, नहीं तो पूरे रोड में देखिए पानी ही पानी है। वहाँ से दिखा, इस तरफ से पूरा बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है बारिश से। तो आज आज बनाने वाले हैं। तो दोस्तों आज हम लोग बनाएंगे सत्तू का मसाला भर के कचौरी बनाने वाले हैं, जो हमारे बिहार में बहुत फेमस है, क्योंकि बारिश के मौसम में बहुत अच्छा लगता है। और उसके साथ हम लोग chutney भी बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, पहले sattu ki kachori बनाने से पहले मैं इसमें सत्तू का मसाला बनाती हूँ। तो चलिए देखते हैं क्या क्या इसमें इंग्रेडिएंट लगेगा। तो पहले हम लोग एक खाली क्लीन बाउल लेंगे और अभी इसमें हम लोग डाल रहे हैं सत्तू, जो कि ये घर का है, हम लोग अपने घर से लेके आए थे। और इसमें तीन स्पून हम लोग सत्तू डालेंगे। और उसके बाद इसमें हम लोग डालेंगे, मैंने ये छोटे छोटे प्याज, मिर्ची और अदरक, धनिया पत्ता सब काट के रखा है, तो इसमें हम लोग मिक्स करेंगे। तो इसमें पहले थोड़ा सा प्याज जाएगा, या आप ऑप्शनल है, आप प्याज डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप जब फ्रेश खा रहे हैं तब तो आप प्याज डाल सकते हैं। थोड़ा मिर्ची और थोड़ा सा अदरक और ये धनिया पत्ता। तो ये अचार का ते, तेल है, तो हम लोग इसमें डालेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इस नॉर्मल जो कच्ची घानी का तेल होता है सरसों का, वो डाल दीजिए। तो ये डालने के बाद में आप ये वाला तेल जो होता है नॉर्मल कच्ची घानी का, ये ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये डाल रहे हैं तो दो स्पून ही यूज़ कीजिएगा, ज़्यादा नहीं। और अभी इसमें हम लोग डालेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट जो भी जितने भी हैं। तो इसे हम लोग बोलते हैं अजवाइन और कलौंजी, ये सत्तू का मसाला भी बोलते हैं हमारे साइड पे। तो इसे डालना बहुत ज़रूरी है, तो इसे भी डाल दीजिए। इससे डाइजेशन बहुत अच्छा होता है और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। अब हम लोग इसमें ड्राई जितने भी मसाले हैं वो सब हम लोग डालेंगे। तो सब कुछ थोड़ा थोड़ा डालना है। तो हल्दी बिल्कुल पिंच डालेंगे, नेक्स्ट है चिल्ली पाउडर। तो चिल्ली पाउडर आप अपने अनुसार से डालिए, क्योंकि ग्रीन ग्रीन चिलीज भी हमने बहुत सारा डाला है, तो मैं तो थोड़ा तीखा बनाऊंगी। और इसके बाद में थोड़ा सा धनिया पाउडर, धनिया पाउडर ज़्यादा नहीं डालना, ज़रा सा डालिए। और लास्ट में आ जाता है नमक। तो नमक आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं, क्योंकि वो कचौड़ी में मतलब खाने के साथ में थोड़ा अच्छा लगेगा, नहीं तो प्लेन प्लेन लगेगा। तो नमक डालने के बाद में अब हम इस सारे मसालों को मिक्स करते हैं। आप स्पून की हेल्प से भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन हाथ से थोड़ा ज़्यादा अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो इसे बढ़िया तरीके से मिक्स करना है। तो इसे मसाला मिक्स कर दिए, फिर भी ये थोड़ा ऐसे ड्राई है, तो इसमें हम लोग थोड़ा थोड़ा करके पानी मिक्स करेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, क्योंकि थोड़ा बाइंडिंग फॉर्म में आना चाहिए, नहीं तो ये जो भी हम लोग इसमें भरेंगे ना लोई में तो ये पूरा फट जाएगा। इसीलिए थोड़ा सा बाइंडिंग फॉर्म में आना चाहिए, इस तरीके से थोड़ा बाइंडिंग फॉर्म में आना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे सत्तू का मसाला बनके तैयार हो चुका है। आप इसमें थोड़ा सा टेस्ट करके देख सकते हैं नमक वगैरह कैसा है, तो इसी समय पे आप वो सब ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं अब इसका आटा बना के दिखाती हूँ। तो चलिए अब इसका आटा लगाते हैं। सत्तू का मसाला तो रेडी हो गया। तो ये है गेहूं का आटा, तो इसे मैंने चार पाँच कप लिया है। और इसी में अभी हम लोग ऐड करेंगे मैदा। तो जितना हमने आटा लिया है गेहूं का, उससे आधा हम लोग डालेंगे मैदा। तो मैदा डालने के बाद में इसमें हम लोग डालेंगे अजवाइन। तो अजवाइन को कभी भी थोड़ा हाथ में ऐसे लेके रगड़ के डालने से इसका फ्लेवर और ये बहुत ज़्यादा खुल जाता है, तो अच्छा लगेगा। तो सिर्फ इसमें कलौंजी नहीं डालेंगे, सिर्फ अजवाइन डालेंगे और थोड़ा सा नमक। तो बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे यहाँ पे, क्योंकि सत्तू में भी मसाला नमक है और मसाला है, तो आप दोनों पहले टेस्ट कर लीजिएगा, उसके बाद में ही नमक डालिएगा इसमें। और इसको खस्ता बनाने, तो नमक डालने के बाद में इसे खस्ता बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है घी। तो, तो ये अभी घी को हम लोग इसमें मिलाएंगे, क्योंकि इसको खस्ता बनाने के लिए घी का ही डालना ज़रूरी है। आप ऑयल मत डालिए, रिफाइंड ऑयल। अगर आप घी पसंद नहीं करते तो डालिएगा, नहीं तो घी ही डालना ज़रूरी है, तभी ये जो खस्ता रहता है ना मार्केट के टाइप का, तभी वो ऐसा बनेगा। तो जितना घी को अच्छे तरीके से इस आटे में मिक्स कर लीजिए।
मैं आपको दिखाती हूँ किस टेक्सचर में होना चाहिए जब तक हमें इसे मिलाना है। तो दोनों हाथों से इस तरीके से रगड़ के ऐसे करना है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा टेक्सचर आपको पता चल रहा होगा। तो ये हल्का बन रहा है, अभी हमें इसे अच्छे से बांधना है जब तक इसे हमें रब करना है इस तरह से। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से हो गया, जैसे इसमें लड्डू बन रहा है ना ये, तो इतना होना चाहिए, तभी ये खस्तापन हमारे पूड़ी में आएगा।
तूफान अलर्ट है।
यहाँ तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आपको इसे गूंदना है। मैं आपको पूरा गूंद के दिखाती हूँ। तो हमारा आटा गूंद के तैयार है। इस तरीके से इतना नरम हमें रखना है। और आटा गूंदने के बाद में हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। कवर भी कर सकते हैं या फिर ऐसे भी, पर इसे दस मिनट के लिए कम से कम छोड़ना है। तो यहीं पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। और ये कढ़ाई जो है मोटे तने की है, तो इसे मैं मोस्टली फ्राई करने के लिए यूज़ करती हूँ कुछ भी, तो अच्छे से फ्राई होता है। तो तो दोस्तों पाँच दस मिनट हो चुका है, इसे हमने ढक के रखा था। अब थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लेंगे हाथ में और हाथ की मदद से इसको फिर से गूंदेंगे हम लोग, ताकि और भी सॉफ्ट हो जाए। क्योंकि ये मैदा है तो मैदा को ढलने का समय चाहिए ताकि वो अच्छे से फूल जाए, तभी वो जो पूड़ी कचौड़ी है जो खस्ता बनता है। और इस तरीके से होने के बाद में और हम लोग इसका लोई बनाएंगे। तो छोटा बड़ा जिस तरीके से भी जितना आपको पसंद है तो छोटा बड़ा आप बना सकते हैं। तो मैं इस क्वांटिटी का बना रही हूँ। तो और ये आपको ध्यान से देखना है कि इसमें कुछ करना नहीं है। थोड़ा सा ऑयल लीजिए और इस तरह से दोनों थंब को अंदर करते तरफ ऐसे गोला गोल गोल घुमाइए ताकि वो एक बाउल का शेप ले ले, कटोरी के जैसे गहरा हो जाए। तो इस तरीके से देखिए हो जाएगा। अब आपको इसमें क्या करना है, फिलिंग डालना है। तो कम या ज़्यादा जैसे आपको पसंद हो उतना डाल दीजिए और थोड़ा सा प्रेस कीजिए। अब इसको फटे ना और कैसे डालना उसके लिए मेन क्या करना है आपको, इस तरह से हल्के हल्के घुमाइए, आप देखेंगे कि वो अपने आप गोल आकार ले रहा है। और उसके बाद में धीरे धीरे इसको फिंगर से प्रेस करते जाइए, हल्का हल्का कीजिए और फिंगर से प्रेस करते जाइए, बस बिल्कुल भी फटेगा नहीं और बहुत इजीली हो जाएगा। तो ये जो है लास्ट में आपको इसके टर्न करके प्रेस कर देना है।
और इसे बेलना नहीं है क्योंकि कचौड़ी है तो हल्का मोटा रहेगा तो खस्ता भी अच्छा लगेगा। अगर आपका मर्जी है तो आप पतला भी बेल सकते हैं, लेकिन ये इतना थिकनेस बिल्कुल अच्छा है, सही है। तो ये रहा। और पहले मैंने और भी पाँच छः सात बना रखे थे, तो आप पहले से इतना सारा बना के रख सकते हैं। और मैंने ऑयल भी पहले से हीट करने के लिए तैयार रखा है। अभी हम इसे फ्राई करके दिखाते हैं। तो दोस्तों मैंने पहले से ही तेल चढ़ा दिया था और तेल मस्त गर्म हो चुका है। आप कैसे चेक करेंगे कि तेल गर्म हो गया? ये थोड़ा सा आटे की लोई हम इसमें डालेंगे तो अपने आप ऊपर आ जाएगा, मतलब कि तेल हमारा बिल्कुल रेडी है फ्राई करने के लिए। ये इतने गर्म तेल में हमें नहीं डालना है, हल्का हम लोग इसे कम कर लेंगे। और अब एक एक करके ये जो भी हमने कचौरी बनाई थी वो हम कभी भी किसी भी मतलब फिलिंग वाले पूड़ियों को छानने के लिए थोड़े मो, मोटे तने का कढ़ाई लें, तभी वो अच्छे से अंदर तक पकता है। तो चलिए अब मैं इसमें एक एक करके कचौड़ी जो हमने बनाया वो डालते हैं। तो धीरे धीरे आप इसमें जितना आपका बड़ा कढ़ाई हो उस हिसाब से आप एक दो तीन डाल दीजिए। तो मैं इसमें तीन ही डालूंगी क्योंकि ये फूलते भी है, तो इसीलिए मैं आपको दिखाती हूँ। अब अब बिल्कुल ही स्लो फ्लेम करना है, एकदम कम आंच पे इसे फ्राई करना है। इधर उधर पलट पलट के इसे फ्राई करते जाना है। एक बैच को करने में कम से कम पाँच पाँच मिनट लगेगा, चार से पाँच मिनट। तो बिल्कुल ही स्लो फ्लेम है, डालने टाइम हल्का गर्म रहना चाहिए तेल, उसके बाद में स्लो कर देंगे हम लोग, तो धीरे धीरे वो पकते जाएगा क्योंकि हमारा जो कचौड़ी है हल्का मोटा है। तो चलिए अभी हम लोग इसके chutney की ओर बढ़ते हैं। पुदीना जो मैंने धो के रखा है फ्रेश, और इसमें जाएगा दो तीन जो लहसुन का, और जितनी हरी मिर्च आपको पसंद है उतनी आप डाल दीजिए, और थोड़ा सा नमक, और इसको पीस लेना है। तो दोस्तों chutney पीस के तैयार है और ये हल्का मैंने पतला ही रखा है। तो अब इसमें हम डालेंगे नींबू। नींबू डालते इसका कलर बहुत ही प्यारा हो जाएगा, बहुत ही प्यारा लाइट ग्रीन हो जाएगा। तो आप अपने अनुसार से एक दो जितना भी आपको खट्टा पसंद है उस हिसाब से डाल दीजिए, और बस हमारा chutney तैयार है।
तो ये देखिए, जब इस कलर का हो जाएगा तो ये हमारा कचौड़ी रेडी है, फ्राई हो चुका है अच्छे से। चलिए हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। और ऐसे ही करके आपको सारे कचौड़ियों को छान लेना है। अभी हम इसे फिर से दो तीन मिनट के लिए हल्के आंच पे फ्राई करेंगे। तो चलिए मीठे chutney भी बना लेते हैं, क्योंकि घर में केचप है नहीं तो हम लोग घर में ही मीठा केचप बनाने वाले हैं। तो एक पैन चढ़ा लीजिए और बिल्कुल थोड़ा सा, एक चम्मच से भी कम हम उसमें ऑयल डालेंगे, बिल्कुल कम ऑयल डालिए। और इसमें हम डालेंगे, थोड़ा सा ऑयल को गर्म होने दीजिए। इसमें डालेंगे हम सौंफ, बिल्कुल थोड़ा सा, इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। इसमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं होगा, बिल्कुल थोड़ा सा ही ऑयल का ज़रूरत है इस chutney में। तो तेल हल्का गर्म हो चुका है, तो अब इसमें हम लोग डालेंगे, ये है गुड़ जो मैंने थोड़ा सा घिस के रखा है, उसमें गुड़ डालना है। और फ्लेम कम है, तेज़ फ्लेम पे मत डालिए, फिर तुरंत से ब्लैक हो जाएगा और ये धीरे धीरे अपने आप ही पिघलने लगेगा। जैसे ही आप देखेंगे कि पिघल रहा है तो हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प जो मैंने निकाल के रखा है। तो दोनों एक साथ धीरे धीरे अच्छे लिक्विड फॉर्म में बन जाएंगे। तो दोनों को मिलाना है जब तक कि ये गुड़ और इमली एक साथ पक ना जाए और मिले ना। तो ये हमारा पूरी भी एकदम लमसम रेडी हो चुका है, अच्छे से फ्राई हो चुका है। हम लोग इसे भी निकाल देते हैं।
तो कचौरी रेडी है और हम लोग अपने मीठे chutney को देख तो देखिए धीरे धीरे अपने आप गुड़ और जो इमली है एक साथ बाइंड हो जाएगा और पिघल जाएगा। तो गुड़ को पूरा ही पिघलने देना है। बस चार से पाँच मिनट में बन जाता है ये chutney. और ये पूरा ऑलमोस्ट गल ही चुका है। तो अब इसमें हम लोग डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा, ये है ब्लैक सॉल्ट, पिंक सॉल्ट या नॉर्मल सॉल्ट भी आप ऐड कर सकते हैं। और ये है जीरा पाउडर। तो बस यही दो डालना है और बहुत ही प्यारा और बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी chutney तैयार हो जाएगी। तो इसका जो कंसिस्टेंसी है जो थोड़ा लिक्विड ही लग रहा है अभी पानी के जैसा, पर कोई बात नहीं, ठंडे होने पे ये गाढ़ा हो जाता है, तो ज़्यादा नहीं पकाना है। तो बस यहीं पे हमारा chutney रेडी हो गया और फ्लेम को बंद कर दीजिए। तो ये हमारा chutney बनके तैयार है। तो इसी के साथ में थोड़ा सा प्याज, मिर्ची और धनिया पत्ता ऊपर से ले सकते हैं उसके साथ खाने के लिए, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने टाइम। तो यहीं पे दोस्तों हमारा प्लेट रेडी है। तो दोस्तों यहीं पे हमारा जो है सत्तू का कचौरी रेडी हो चुका है। ये है मीठा chutney और ये है धनिया पुदीना की chutney. तो बारिश में बहुत ही अच्छा लगता है, आप भी अपने फैमिली के साथ बनाइए और खाइए, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। Thank you so much guys for watching this video.